हेलो फ्रेंड, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं नेशनल हेल्थ मिशन हरियाणा की तरफ से मिड लेवल हेल्थ प्रोवाइडर का जो वैकेंसी निकला है, यानी कि CHO का जो वैकेंसी निकला, आप उसे ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाइएगा, आपके सामने ये पेज ओपन होगा, जहाँ पर सबसे पहले आपको पूछेगा किस डिस्ट्रिक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो अपना यहाँ पर आपका जो जिला होगा वो आपको वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद पूछेगा मैट्रिकुलेशन में आपका हिंदी था या संस्कृत था, अगर दोनों था तो आपको दोनों में कोई एक सिलेक्ट कर लीजिएगा, लेकिन ऐसा से लैंग्वेज सेलेक्ट कीजिएगा जो आपको बोलने के लिए आता हो। उसके बाद यहाँ आपका नाम पूछेगा तो आपको यहाँ पर अपना नाम जो है आपको यहाँ पर अपना नाम भर देना है। उसके बाद यहाँ पापा का नाम पूछेगा, आपको अपना पापा का नाम भर देना है। और फिर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और फिर यहाँ पर आपको ईमेल आईडी होगा, आपको वो यहाँ पर भर देना है। ठीक है, अब ये भरने के बाद यहाँ पर आपका ईमेल आईडी बोलेगा तो आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी यहाँ पे लिख देना है। ईमेल आईडी लिखने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ बोलेगा, तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ होगा आपको वहाँ पर लिख देना है। डेट ऑफ बर्थ लिखने के बाद यहाँ नीचे देखिएगा तो रजिस्टर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपको रजिस्टर पे क्या करना है, क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा और आपको यहाँ पे चाहिए तो प्रोसीड कर सकते हैं। तो इससे पहले आपको यहाँ स्क्रीन से ले लेना है और उसके बाद प्रोसीड का जो ऑप्शन है प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आपके देखिएगा ऑनलाइन करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको नीचे को आना है तो यहाँ पे देखेंगे प्रोसीड टू ऑनलाइन एप्लीकेशन का ऑप्शन है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे पूछेगा आपका जेंडर क्या है, मेल है, फीमेल है या अदर है, तो आपको वो सिलेक्ट करना है। फिर अपनी मम्मी का नाम यहाँ लिखना है, तो अपनी मम्मी का नाम यहाँ पर आपको भर देना है। उसके बाद पूछेगा आप शादीशुदा है या नहीं है, सिंगल है, मैरिड है, विडो डाइवर्स है, आपको वो लिख देना है। नेशनलिटी आपका इंडियन रहेगा। उसके बाद पूछा कि आप NHM employ के निवासी हैं या नहीं है, यानी कि नेशनल हेल्थ मिशन में काम करते हैं या नहीं करते हैं। अगर काम करते हैं तो यस पे क्लिक कीजिएगा, नहीं करते हैं तो आप नो पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पूछेगा डोमिसाइल आप हरियाणा से आते हैं या अदर राज्य से आते हैं, तो मैं अदर राज्य से आता हूँ तो वहाँ मैं अदर सेलेक्ट किया। अब पूछ रहा है कहाँ से आते हैं, तो मैं यहाँ पर राज्य का नाम अपना लिख सकते हैं कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप जनरल कैटेगरी में चला जाएंगे। अगर आप हरियाणा सेलेक्ट करते हैं तो आपको हरियाणा में SC ST OBC जो होता है आपको वो सिलेक्शन करना है। उसके बाद पूछेगा विकलांग है या नहीं है, या आपको भरना है तो भरिए, नहीं है तो छोड़ सकते हैं। उसके बाद अगर आपको उम्र में रिलैक्सेशन चाहिए तो आप यहाँ पे लिख के सकते हैं, लेकिन वहीं के लोग जैसे हरियाणा के लोग को यहाँ पे आरक्षण में छूट मिलेगा, यानी कि एज में छूट मिलेगा, बाहरी लोग को यहाँ पे छूट नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ देखेगा, यहाँ पे दिखा देगा उम्र आपका कितना हुआ है। और यहाँ पे कुछ आईडी प्रूफ मांगा जाएगा, जिसमें Aadhaar card, driving licence, PAN card, voter ID card और पासपोर्ट। इसमें से अगर कोई भी आपके पास नहीं है तो आप एनी अदर पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद पूछेगा क्या प्रूफ दे रहे हैं, ठीक है, जैसे आपको मैट्रिकुलेशन का प्रूफ दे रहे हैं या क्या दे रहे हैं उसको लिखना है। अगर मेरे पास आधार कार्ड है तो मैंने आधार कार्ड पे क्लिक किया और यहाँ पे मुझे आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे खाली भर देना है। तो आपको यहाँ पे जो आधार कार्ड का नंबर होगा आपको ये भर देना है। उसके बाद जो proceed to next government service detail, आपको इसके ऊपर क्या करना है, क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पूछेगा कि आप क्या अभी CHO में काम करते हैं या नहीं करते हैं। अगर नहीं करते तो नो पे क्लिक कीजिएगा, अगर करते हैं तो यस पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद पूछा है कि आपको यहाँ पर श्योरिटी बॉन्ड देना पड़ेगा अगर आपको नौकरी होता 3 साल के लिए, तो यहाँ पर आपको उस पर टिक करना हो तो करिएगा, अगर यस वाले होंगे तो, जो नो वाले होंगे उसको नहीं कुछ करना है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको नो पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद नीचे आएगा तो यहाँ पूछा क्रिमिनल केस आपके लगा है तो आपको यहाँ पे नो पे लिखना ही पड़ेगा। येस करेंगे तो आपको फॉर्म यहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे। उसके बाद पूछेगा गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या नहीं है। अगर रेगुलर काम करते हैं यानी कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय पूरा फुल्ली है तब यहाँ पे यस कीजिएगा, नहीं करते हैं तो नो पे क्लिक कीजिएगा। अगर यस पे क्लिक करते हैं तो पूछेगा कब ज्वाइन किए हैं और कौन से डिपार्टमेंट के अंदर है, किस प्रकार का एम्प्लॉयमेंट है, ठीक है। और यहाँ पे पूछेगा ऑफिस के बारे में, तो आपको क्या आप इन्फॉर्म किए हैं ऑफिस को फॉर्म भरने के लिए, तो हाँ यस पे या नो पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ देखिएगा पूछा गया कि आपको डिसमिस किया है गवर्नमेंट सर्विस से, हाँ या नहीं। अगर किया गया है तो यहाँ दीजिएगा क्यों किया गया है, कारण बता दीजिएगा। लेकिन मैं यहाँ पे नहीं हूँ गवर्नमेंट एम्प्लॉय तो मैं यहाँ पे नो पे ही क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे भरने के बाद यहाँ जो प्रोसीड जो नेक्स्ट है एड्रेस भरने का, आपको उस पर क्लिक करना है। इसके बाद क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एड्रेस पूछेगा तो आपको अपने यहाँ पे एड्रेस भर देना है। एड्रेस भरने के बाद यहाँ पूछेगा किस राज्य से बिलोंग करते हैं, अपना राज्य का नाम लिखना है, डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना है, किस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं, पिन कोड के आपको वहाँ पे लिख देना है। पिन कोड लिखने के बाद यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे आपको टिक का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अगर आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस परमानेंट सेम है तब आपको इस पर टिक करना नहीं है, तो आप उसे छोड़ सकते हैं, फिर अपना एड्रेस फिर लिखिएगा दोबारा। सब कुछ भरने के बाद यहाँ जो प्रोसीड टू क्वालिफिकेशन डिटेल का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको उस पर ऊपर क्लिक करना है। इसको आप क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ कि क्वालिफिकेशन में आपको क्या भरना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूछेगा तो यहाँ पे सब ब्लैंक हो रहा है, यहाँ पे भरने नहीं दे रहा, तो आपको जो एड न्यू क्वालिफिकेशन का जो ऑप्शन आपको उस पर क्लिक करना होगा, तभी यहाँ पे ओपन होगा। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, तो आपको सबसे पहले 10th का डिटेल देना है, 12th का देना है, या BSc nursing, BMS या पोस्ट बेसिक नर्सिंग के बारे में। अब देखिए क्या है क्वालिफिकेशन, तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ। जैसे कि आपका नोटिफिकेशन है तो आप यहाँ नीचे को रहिएगा तो यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे लिखा है कि BAMS BSc nursing में आपका होना चाहिए ग्रेजुएशन, या post basic BSc nursing degree holder होना चाहिए, जहाँ पे कम से कम 6 महीना का आपके पास मिड लेवल हेल्थ प्रोवाइडर का डिग्री होना चाहिए या प्रोग्राम कंप्लीट किए हों तभी अप्लाई कर सकते हैं। फिर लिखा है BSc nursing या पोस्ट BSc nursing होना चाहिए, जिसमें कि आप डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, जिसमें कि मिड लेवल हेल्थ प्रोवाइडर आपका काम होना चाहिए, जिसमें इंटीग्रेटेड होना चाहिए BSc nursing या पोस्ट BSc nursing के साथ में। उसके बाद यहाँ देखिएगा फिर लिखा BSc nursing या पोस्ट बेसिक BSc nursing आपका डिग्री होल्डर होना चाहिए। ये इतना इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये अपना क्वालिफिकेशन देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखा किस साल पास की हैं, तो अपने यहाँ पे साल का नाम लिखिएगा, कौन से बोर्ड से पास की हैं तो अपना यहाँ पे बोर्ड का नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद कितना परसेंट आपको मार्क्स आया है, कितना में आपको वो लिख देना है। परसेंटेज यहाँ पे आपको टोटल मार्क्स है, आपको यहाँ टोटल मार्क्स लिखना है और यहाँ पे परसेंटेज कैलकुलेट होगा ऑटोमेटिक। और यहाँ डिग्री मोड पूछेगा तो डिग्री मोड में फिर आपको रेगुलर किए हैं, प्राइवेट से किए हैं, डिस्टेंस से किए, आपको वो सिलेक्शन कर देना है। ये करने के बाद आपको जो सेव क्वालिफिकेशन का ऑप्शन है वो सेव क्वालिफिकेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद अगर यहाँ पे कुछ गलती हो रहा है तो आप यहाँ मॉडिफाई कर सकते हैं, अगर आपको सही करना है तो डिलीट पे क्लिक करके फिर से भर सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे मैट्रिक का भी भर सकते हैं, इंटर का भी भर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। मैट्रिक इंटर भर दीजिए तो सबसे अच्छी बात है। और उसके बाद जो आपका बेसिक क्वालिफिकेशन जो आपका जिस फॉर्म के लिए भर रहे हैं वो होना चाहिए। तो भरने के बाद आपको जो प्रोसीड विद डॉक्यूमेंट अपलोड का जो ऑप्शन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आपको देखिए लिख रहा है कि एज पर your qualification आप एलिजिबल नहीं है। तो यहाँ पे क्या मांग रहा है, तो यहाँ पे आपको 10th का डिटेल मांग रहा है, तो अपना 10th का डिटेल दीजिएगा, कब पास किया आपको वो लिखना है।
वो लिखने के बाद पूछ रहा है कौन से बोर्ड से पास किए, आपको वो बोर्ड का नाम लिखना है, कितने मार्क्स आपको आए थे वो लिखना है, कितने में आए थे आपको वो लिखना है, फिर रेगुलर था या प्राइवेट था आपको वो लिखना है। उसके बाद फिर यहाँ पे देखेंगे सेव क्वालिफिकेशन का ऑप्शन है, आपको सेव क्वालिफिकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ जो एड न्यू क्वालिफिकेशन का ऑप्शन आता है उस पर क्लिक कीजिएगा। 12th का यहाँ डिटेल भरना आपको है, तो 12th का डिटेल डालना है, कब पास किए तो वो लिखना है, किस बोर्ड से पास किए वो लिखना है, कितने मार्क्स आए हैं वो लिखना है, कितना में आपको कितना आया है। तो वो लिखने के बाद यहाँ पर परसेंटेज आपका ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। फिर लिखना है कि रेगुलर मोड से थे, प्राइवेट से थे, जो होगा लिख दीजिएगा। सेव क्वालिफिकेशन के ऊपर फिर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर प्रोसीड विद डॉक्यूमेंट अपलोड का जो ऑप्शन है आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ देख पा रहे हैं यहाँ लिखा फोटो और सिग्नेचर आपका JPG file में होना चाहिए, जहाँ पे मैक्सिमम 100 KB का होना चाहिए। और वहीं पे लिखा है रिजर्वेशन उन्हीं लोग को मिलेगा जो हरियाणा के होंगे। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स जो है आपको अपलोड करना है। अब यहाँ देखिए कंबाइंड डॉक्यूमेंट्स PDF का मतलब क्या है, 10th का मार्कशीट, 12th का मार्कशीट और ग्रेजुएशन का मार्कशीट है, वो सभी को आपको अपलोड करना है, जिसमें कि आप यहाँ पे PDF format के सबको मर्ज करिएगा, यानी कि सबको एक मिनट आपको डालना है। और यहाँ देखिए मैक्सिमम 3 MB का होना चाहिए। जहाँ पे देखिए क्या क्या बोला फिर से समझ लीजिए, 10th का मार्कशीट, 12th का मार्कशीट और साथ में क्वालिफिकेशन, यानी कि जो पोस्ट बेसिक नर्सिंग किए हैं या जो भी आपका क्वालिफिकेशन है उसके साथ अगर आप हरियाणा के बिलोंग करते हैं तो आप कास्ट वहाँ से है SC ST OBC तो आपको वो डालना है, हरियाणा का डोमिसाइल है तो आपको वो डालना है। लेकिन जो बाहर से भरा, जैसे मैं बिहार हूँ तो बिहार से मैं भरा तो मैं 10th और 12th का यहाँ पर डिटेल डालूंगा, उसके अलावा मैं यहाँ पर कुछ नहीं डालूंगा। तो उसको कंबाइन करके यहाँ पर आपको अपलोड करना है और जो प्रोसीड टू एजुकेशन डिटेल है आपको वो फिर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ देखेंगे ये सब भरने के बाद यहाँ जो proceed to education detail का ऑप्शन आपको उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पूछ रहा है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका है तो यस पे क्लिक करना होगा, रजिस्टर है या नहीं है। अगर आप नो पे क्लिक करते हैं और प्रोसीड टू रिव्यू पे जाएंगे तो हो सके यहाँ पे आपको हो जाएगा। अब यहाँ पे आई रिव्यू का ऑप्शन जो आता है आपको क्लिक करना है। अगर आपको अभी बैक जाना है तो अभी यहाँ पे जो होम का ऑप्शन है वहाँ पे जाके बैक पे कर सकते हैं। तो आपको अगर रिव्यू देखना है तो अपना रिव्यू your application form के ऊपर क्लिक कीजिएगा और फिर से आपको यहाँ पे डिटेल देखने को मिलेगा। अगर आपको अभी भी कुछ गलती लग रहा है तो यहाँ पे जो चीज़ आपका गलत है आपको यहाँ पे सही कर सकते हैं। अगर सब कुछ सही है तो आपको जो प्रोसीड जो है आपको वहाँ पे क्लिक करते चल जाना है। ठीक है, यहाँ पे आपको सब ध्यान में रखने की चीज़ है। अगर यहाँ पे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर आपका काउंसिल नंबर आपका रजिस्ट्रेशन हुआ हुआ होगा तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है कि किस कहाँ से किए हैं, इंडियन नर्सिंग काउंसिल से किए हैं या हरियाणा स्टेट बोर्ड से किए हैं। अगर नहीं है तो आप यहाँ पर नो पे क्लिक कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे आई रिव्यू पे मैंने किया और यहाँ पे रिव्यू जो अंडरटेकिंग का ऑप्शन आपको मैं यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे ओके का ऑप्शन आएगा, ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे I agree का ऑप्शन आएगा, आपको I agree पे क्लिक करना है और जो प्रोसीड टू सबमिट एप्लीकेशन का फॉर्म है आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा। प्रोसीड टू सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ पे देखिए पेमेंट करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पे 100 रुपये आपको पेमेंट करना है, जो प्रोसीड टू पे का ऑप्शन होगा उस पर क्लिक करना है और वो पेमेंट की तरफ जाना है। जहाँ पे आपको देखिएगा प्रोसीड टू फी पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, जहाँ पे 100 रुपये लगेगा। तो आपके आप कितना कितना आपको देना है तो यहाँ पे देख लीजिए, जैसे कि जनरल कैटेगरी के बच्चे को 100 रुपये देना पड़ेगा, जो विकलांग होंगे उनको 50 रुपया और जो हरियाणा से जो आ रहे हैं SC ST OBC उनको 50 रुपये देना पड़ेगा। ये सभी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। आप यहाँ पेमेंट मोड पूछ रहा है, आप UPI से करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से या क्रेडिट कार्ड से या डेबिट कार्ड से, तो आपको जो होगा आप सिलेक्शन करना है। कार्ड नंबर से दे रहे हैं तो card number, expiry date, CVV number और कार्ड पर क्या नाम है। उसके बाद प्रोसीड का ऑप्शन आता है, प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, OTP आएगा, OTP डालेंगे और आपका पेमेंट कंप्लीट होगा। फिर आपको बैक किया जाएगा और वहाँ से आप प्रिंट निकाल के फॉर्म को भर सकते हैं। आशा करता हूँ बोर्ड फॉर्म भरने समय आ गया होगा। अगर कहीं दिक्कत हो तो कमेंट करिएगा, पूछेगा, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.